राष्टरपती संसत की सिफारीज पर ये गोशना करते हैं कि ये दिनांग जिस दिन भारत के राष्टरपती द्वारा इस गोशना पर अस्तक्सर किये जाएंगे और इसे सरकारी गैजेट में प्रकासित किया जाएगा उस दिन से अनुच्छे 370 के सभी खंड लागू नहीं ह यह बात है 5 अगस्त 2019 की भारत की संसत में कश्मीर कुले के प्रस्ताव पास हुआ जिसमें आर्टिकल 370 और 35A को ततकाल प्रभाव से निश्क्रिय कर दिया गया लेकिन इसकी गूंज बॉर्डर पार तक सुनाई थी फटोकों का यह कहना है कि यह आर्टिकल खद्वा गया यह बुन्यादी दौर पर इंडिया की जानब से एक वाया तक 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 देमोग्राफिय और और अकसरियत है कश्मीर या माम की उसको खद्व किया जा सके पाकिस्तान नी गुस्से में भारत के साथ वियापारिक संबंध खत्म करती है फुद समय तक पाकिसान अपने फैसले पर अड़ा रहा लेकिन जब अर्थ व्यवस्था पर मार पड़ी तो समझ आया अब पाकिस्तान वियापारिक रिष्टे वहाल करने की मांग कर रहा है आज हम आपको बताएंगे भारत और पाकिस्तान ट्रेड रिलेशन्स का इतिहास और आखिर क्यूं पाकिस्तान में भारत के साथ वियापार करने की मांग भड़ रही है नमस्कार आप देख रहे हैं रिपोर्ट भारत और मैं हूँ प्रशन सहाब के साथ पाकिस्तान के कराची में बिजनस लीडर्स के बीच बैठक हुए इस बैठक में पाकिस्तान के प्रधान मंतरी शहबाज शरीफ भी मौझूद थे फिलाल पाकिस्तान बहुत बड़े आर्थिक संकट से जूज रहा है कुछ आखडों से इस बात को समझी एक अमेरिकी डॉलर की कीमत 275 पाकिस्तानी रुपे हो गई 2020 में आकड़ा 153 रुपे पड़ था पाकिस्तानी रुपे के घटने से मुसीबते आ रही है फिनैंशल यह 2023 से 24 में महंगाई 29 पोसंट के पार पहुँच गई गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों की संख्या 40 प्रतीशत से ज्यादा हो चुकी है पाकिस्तान सरकार को बिजली बचाने के लिए अजीबो गरीब नियम लाने पड़ रहे है सबके अलावा पाकिस्तान की ऊपर चड़ा कर्ज भी बढ़ रहा है पाकिस्तान को आईम एफ सहित उसके मित्र देशों ने कर्ज देने से इंकार कर दिया है हालात ये है कि पाकिस्तान चीन को गधे तक एक्सपोर्ट कर रहा है पाकिस्तान पर आर्थिक संकट के बादल कई सालों से मड़ा रही है और समय के साथ इसंकट बढ़ता ही जा रहा है शहबाज शरीफ ने चुनावी रैली में वादा किया था कि अगर उनकी सरकार बनी तो आर्थ विवस्ता को पट्री पढ़ाया जाएगा अब उनकी सरकार बन गई है तो उन्हें अपना वादा पूरा करना है इसलिए वो बिजनस लीडर्स के साथ मुलाकात कर रहे हैं और उनकी राय जान रहे हैं इसी दौरान मीटिंग में एक बिजनस लीडर्स ने काफ़े दिल्चस्प सुझाव दिया यह सुझाव दिया आरिफ हभीव ने उन्होंने कहा देख तो आप इमरान खान के साथ अपने मसले हल करने की कोशिश करें और दूसरी चीज़ आपको भारत के जाथ व्यापार शुरू करना चाहिए इससे हमारी अर्थ व्यवस्था को काफी फाइदा मिलेगा अब सवाल यह है कि भारत और पाकिस्तान का आखिर व्यापारिक इतिहास क्या है और यह कब और क्यों बंद हुआ भारत और पाकिस्तान के बीच कभी भी स्मूथ ट्रेड नहीं रहा है और हमेशा उतार चड़ावाते रहे ना यह उन पर नज़र डाल दे इयर 1952 में इंडिया पाकिस्तान ट्रेड कॉन्फरेंस हुई जुसमें तीन साल के लिएक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट किया गया अलाकि ट्रेड का वॉल्यूम इतना ज्यादा नहीं था 1965 और 1971 में भारत पाकिस्तान युद हुआ जिसकी वज़ा से 1974 तक ट्रेड वॉल्यूम जीरो के पराबर था 1974 में ट्रेड शुरू करने के लिए अग्रीमेंट किया गया फिर भी 1999 से 2000 तक ट्रेड में कुछ खास फर्क नहीं आया लेकिन साल 2003 से 2004 से व्यापार बढ़ा आपको बता दी कि जब साल 2019 में इस अंसद मैं इतिहासिक फैसला लिया गया तब ताव में आकर पाकिस्तान ने भारत के साथ व्यापार काड़ी अब समझते हैं भारत और पाकिस्तान में किन चीजों का ट्रेड होता था साल 2011-2018 के बीच भारत से पाकिस्तान जाने वाले प्रड़क्स में सबसे बड़ा हिस्सा टेक्स्टाइल का था 2018 में भारत और पाकिस्तान के बीच सिर्फ टेक्स्टाइल इंडस्ट्री के करीब 850 मिलियन डॉलर का व्यापार हुआ था आज के हिसाब से बोले तो 7,000 करोड भारती रुपे इसके लावा chemical products और food products भी भारत से पाकिस्तान जाते थे अब समझते हैं कि पाकिस्तान से भारत कौन से products आते थे पाकिस्तान से भारत आने वाले products में सबसे बड़ा हिस्सा फलो का है पाकिस्तान की टोटल नर्यात में फलो का हिस्सा 21 प्रतीशत था इसके लावा सिमेंट और पेट्रोलिंग प्रड़क्स भी पाकिस्तान से भारत आते थे अब देखना ये होगा कि क्या पाकिस्तान अपनी अकड को किनारे करके खुद की आर्थिक स्तिती में सुधार लाने के लिए भारत से मदद मागता है या नहीं धन्यवाद